आज हम करने वाले हैं आपका दूसरा पार्ट which is अब दूसरे पार्ट में आपका आएगा ELECTRIC MOTOR. ELECTRIC MOTOR में आपका बहुत पार्ट कवर होता है फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल का। फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड रूल क्या है, what is Fleming's left hand rule, सब आपको पता चलेगा। बस आपको पहले सबसे पहले फ्लेमिंग्स का लेफ्ट हैंड रूल का एक थोड़ा ब्रीफ दे दूं मैं, तो देखते हैं। तो सबसे पहले फ्लेमिंग्स का लेफ्ट हैंड रूल देख लेंगे, उसके बाद हम समझेंगे। फ्लेमिंग्स का लेफ्ट हैंड रूल समझने के लिए सबसे पहले आपको ये समझना पड़ेगा कि आपकी जो लेफ्ट हैंड की फोर फिंगर है दैट विल रिप्रेजेंट बी, यानी कि आपकी मैग्नेटिक फील्ड। आपका मिडिल फिंगर यानी कि रिंग फिंगर आपका रिप्रेजेंट करेगा आपका करंट, और आपका थंब रिप्रेजेंट करेगा मोशन। ठीक है, मोशन, ओके ओके, चलिए मोशन कह सकते हैं उसे। ओके, अब आते हैं नीचे। ठीक है, ओके, यहाँ पे आते हैं हम और पढ़ेंगे आपका बहुत ही प्यारा सा chapter which is ELECTRIC MOTOR। ये टॉपिक कह सकते हैं ऐसे। तो ELECTRIC MOTOR क्या होती है, सबसे पहले हम ये वाले हैं what is ELECTRIC MOTOR। ELECTRIC MOTOR वो होती है जो आपकी मैकेनिकल एनर्जी में बदल जाती है after you convert into electrical energy, यानी कि conversion of electrical energy to mechanical energy. यानी कि अगर आपकी इलेक्ट्रिकल एनर्जी मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट हो रही है तो ये आपकी, तो ये आपकी कौन सी है, ये आपकी ELECTRIC MOTOR है। यानी कि अगर आप डेफिनेशन लिख के आओगे तो डेफिनेशन में आप ये लिख के आओगे the device that converts electrical energy to mechanical energy is known as ELECTRIC MOTOR। ठीक है, ओके, ये डेफिनेशन यहाँ पे भी लिखी हुई है, मैं देखा नहीं था, सॉरी बताने के लिए बच्चों। यहाँ पे भी डेफिनेशन लिख रखी है आपकी, ये वाली डेफिनेशन कि device that converts electrical energy to mechanical energy is your ELECTRIC MOTOR। ठीक है, ELECTRIC MOTOR is a rotating device. अभी वाली बात लिख के आएंगे, रोटेटिंग डिवाइस। ठीक है, रोटेटिंग डिवाइस ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Rotating device that converts electrical energy to mechanical energy. ठीक है, आगे वाला पार्ट लिख के आएंगे, मैं ऐसे आशा करता हूँ। ओके, अब सबसे पहले हम समझना पड़ेगा कुछ कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो आपको समझाने इंपॉर्टेंट है। इलेक्ट्रिक अगर आपके आ जाए कि इसका यूजेस कहाँ होते हैं, तो अब यूजेस में तीन पॉइंट लिख के आ जाएंगे। सबसे पहले आपको लिख के आना है वॉशिंग मशीन। वॉशिंग मशीन घूमती है, थोड़े इसमें यूज कर सकते हो, तुम लगा सकते हो रेफ्रिजरेटर्स और आपके मिक्सर्स में। तो थोड़े आप, अ, कॉमन कॉमन ले लो, मिक्सर्स ले लो और वॉशिंग मशीन ले लो और एक ले लो अपना एम पी थ्री प्लेयर्स। ठीक है, इतना याद कर लो अगर आपका यूजेस लिखने के लिए आ जाए तो। ओके बच्चों, इतना तो आपको समझ में आ गया। अब आते हैं सर ये समझ में तो नहीं आया, अब मुझे बताइए कि ELECTRIC MOTOR कैसे काम करती है। तो ELECTRIC MOTOR काम करने के लिए सबसे पहले हम एक चीज़ समझते हैं।
हम वो चीज़ समझते हैं एरिया वेक्टर क्या होता है। ठीक है, एरिया वेक्टर क्या होता है सर? तो एरिया वेक्टर आपने कहा सर ये एरिया वेक्टर हमारे टीचर ने पढ़ाया ना किसी ने पढ़ाया, पर मैं पढ़ाऊंगा क्योंकि ये जो पार्ट है अगर आपको तभी समझ में नहीं आएगा अगर आप एरिया वेक्टर नहीं समझेंगे तो। ठीक है, सबसे पहले आपको एरिया, आपको वेक्टर स्केलर तो पढ़ाई दिया, वेक्टर क्वांटिटी और स्केलर क्वांटिटी। ठीक है, मैं आपको बस एरिया वेक्टर में इतना समझाना चाहूंगा कि जो आपका एरिया वेक्टर है वो अभी इस प्लेन के लिए परपेंडिकुलर है। ठीक है, क्या है? परपेंडिकुलर है। कैसे परपेंडिकुलर सर? जो नॉर्मल होता है वो परपेंडिकुलर है। ठीक है, परपेंडिकुलर क्यों है क्या है ये आपको आगे वाली क्लास में पता चलेगा, उसका भी छोटा सा पार्ट है आगे ट्वेल्थ में, वो आपको बता देंगे टीचर। ठीक है, अभी इतना ही समझ लीजिए कि ये परपेंडिकुलर है। ठीक है, इतना आपने समझ लिया। ये area vector A B C D के परपेंडिकुलर है, ये जो है ये इसका एरिया वेक्टर है। ठीक है, इसके नीचे बन सकता है पर अभी हम फिलहाल ऊपर बनाएंगे आपको समझाने के लिए। ओके, यानी कि इसको नाम भी दे देते हैं, आपको कंफ्यूज ना हो पाए। इसका नाम देते हैं ई और एफ। ई और एफ जो है ये आपका क्या है, ये आपका एरिया वेक्टर है which is perpendicular to A B C D. Okay, अब आते हैं नीचे। अब धीरे धीरे करके एक एक लाइन पढ़ाऊंगा और एक एक लाइन को समझाऊंगा। अगर आपको एक साथ समझना है तो उसके लिए भी एक अलग वीडियो बना दूंगा। ठीक है, टेंशन लेने की बिल्कुल ही बात नहीं है क्योंकि हम जो है आपके लिए ही बना रहे हैं और आप लोग कुछ कहेंगे और आपकी बात ना फॉलो की जाए तो फायदा नहीं उस बात का, है ना। तो अब आते हैं नीचे। फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड रूल हमने इतना आता तो पढ़ लिया कि भैया जो हमारी फोर फिंगर होती है वो हमारी फील्ड को रिप्रेजेंट करती है, हमारी मिडल फिंगर हमारी रिप्रेजेंट करती है आई को, और हमारा जो थंब है that will represent our motion. ठीक है भैया, इतना तो हमें समझ में आ गया। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि कॉइल जो है, ये हमारी जो कॉइल है वो हमारी ये ए बी सी डी हमारी कॉइल दे रखी है, ये किसकी बनी है? इंसुलेटेड कॉपर वायर की बनी है। ओके, और ये हमारी प्लेस्ड है मैग्नेटिक फील्ड के अंदर। ओके, अब ये मैग्नेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर है जो कॉइल है। हाँ, तो ये है कि आपकी जो मैग्नेटिक कॉइल है जो इंसुलेटेड कॉपर वायर से बनी है, ये रेक्टेंगुलर कॉइल जो है A B C D insulated copper wire से बनी है और प्लेस कर रखी है हमने किसके अंदर? मैग्नेटिक फील्ड के अंदर, और परपेंडिकुलर है मैग्नेटिक फील्ड के डायरेक्शन के। परपेंडिकुलर इसलिए है, मान लीजिए ये, ये वापस दिखाता हूँ मैं, ये आपकी मैग्नेटिक फील्ड आ रही है, कैसे मैग्नेटिक फील्ड आ रही है दिखाता हूँ मैग्नेटिक फील्ड कैसे आ रही है। यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड आ रही है आपकी ऐसे, ये, ये और ये। ठीक है, और मैंने आपको बताया था कि एरिया वेक्टर आपका ऐसे है। ठीक है, एरिया वेक्टर आपका इसका ऐसे है, तो ये इसके परपेंडिकुलर हो गया। ठीक है, मैग्नेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर हो गया, इतना आप समझ लीजिए अभी। ठीक है भैया, ओके, इतना तो समझ में आ गया कि ये मैग्नेटिक फील्ड जो है that is perpendicular to our area vector, और एरिया वेक्टर जो है हमारा भैया वो हमारे ये है। ठीक है भैया, ये हमारा एरिया वेक्टर है इसका। ओके, इतना तो समझ में आ गया, और ये हमारी मैग्नेटिक फील्ड है।
ये हमारी मैग्नेटिक फील्ड है। चलो भैया इतना समझ में आ गया बच्चों को, प्यारे बच्चों को। आप समझाते हैं कि भैया स्प्लिट रिंग क्या होता है। स्प्लिट रिंग यहाँ पे कम्यूटेटर की तरह यूज किया गया है। What is split ring? Split ring यहाँ पे कम्यूटेटर की तरह यूज किया गया है। स्प्लिट रिंग आपका बेसिकली वो रिंग है that will reverse the direction of current. क्या करता है वो? वो रिवर्स कर देगा the direction of the current. Okay, अब यहाँ पे इसकी पहले हम वो समझते हैं अब इसकी कंस्ट्रक्शन कैसे है। इस कंस्ट्रक्शन ऐसे है कि आपकी जो है नीचे आपके देख, देख, देख सकते हैं कि नीचे आपको एक बैटरी दे रखी है और बैटरी से यहाँ पे करंट आ रहा है। करंट सबसे पहले पी एक्स के थ्रू जा रहा है, फिर ए बी सी में जा रहा है, फिर सी डी से के थ्रू कार्बन ब्रश वाई से क्यू से के थ्रू यहाँ अपने बैटरी में वापस घुस जा रहा है नेगेटिव टर्मिनल पे। ठीक है, इतना हमें इसकी कंस्ट्रक्शन ये दिख रही है। और ये पी क्यू आपके क्या है, स्प्लिट रिंग्स हैं, आपके कार्बन ब्रश एक्स और वाई है। ठीक है, ओके। और यहाँ पे क्या लिखा था, inner side of the half are insulated and attached to an axle. Okay, the ex the external conducting edges of P and Q touch to conducting stationary brushes X and Y respectively as shown figure. Okay, इतना मैं समझ में आ गया, ये तो कंस्ट्रक्शन समझ में आ गई। ओके, अब आते हैं नीचे। नीचे हमारे क्या रखा है वो पढ़ेंगे आराम से अच्छे तरीके से बच्चों की तरह। नीचे हमारे क्या क्या दे रखा है, नीचे ही हमारी मेन चीज़ यहाँ पे आ रही है। मैं आपको नीचे का पार्ट अच्छे से समझा दूंगा, ऊपर थोड़ा आपका कंस्ट्रक्शन है ये खुद पढ़िएगा आराम से। ठीक है, अब बेसिकली नीचे ही आपका फ्लेमिंग्स का लेफ्ट हैंड रूल लग रहा है जो बहुत ज़्यादा ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा ही इंपॉर्टेंट है, फॉलो कर लेना बात को मेरी। सबसे पहले आपको बता दिया कि मैग्नेटिक फील्ड ऐसे जा रही है, आपका एरिया वेक्टर इस तरह। अब आपको अगर आप लगाओगे यहाँ पे फ्लेमिंग्स का लेफ्ट हैंड रूल, यहाँ पे आप फ्लेमिंग्स का लेफ्ट हैंड रूल लगाओगे तो आप क्या पाओगे, आप ये पाओगे मेरे प्यारे बच्चों, आप ये पाओगे मेरे प्यारे बच्चों कि आपका जो ए बी है, जो आपका ए बी है वो आपका नीचे चल जाएगा। ए बी पे फोर्स जो है नीचे की तरफ लगेगी और आपका जो सी डी है वो ऊपर की तरफ फोर्स लगेगी उसके ऊपर। अच्छा भैया ऐसा भी होगा? हाँ बच्चों, आप फ्लेमिंग्स का लेफ्ट हैंड रूल के हिसाब से दिखा लोगे तो आपका करंट कैसे जा रहा है, आपका करंट यहाँ पे ऐसे जा रहा है, करंट ये आपका ये है, ठीक है, और आपकी मैग्नेटिक फील्ड इधर है, आपकी मैग्नेटिक फील्ड इधर है, ठीक है, तो आपका जो है इस पे फोर्स लगेगा इस तरफ, इस तरफ फोर्स लग जाएगा नीचे की तरफ। ठीक है, अब आपको मैं वापस समझाता हूँ तमीज से। देखिए ये मैं आपको पेन से अच्छे समझा दूंगा कि आपका जो है करंट आ रहा है ऐसे पहली बार में ए बी से आ रहा है, फिर सी डी से भी वापस नीचे आ रहा है। ओके, आपको जो है इधर जो है मैग्नेटिक फील्ड जा रही है, इधर ये, ये आपकी मैग्नेटिक फील्ड जा रही है। ठीक है, अब जो है आपका जो है नीचे जो है फोर्स लग रहा है। ओके, अगर इस पे नीचे फोर्स लग रहा है तो सी डी पे किधर फोर्स लगेगा बताइए? सी डी पे लगेगा ऊपर, ये भी कॉमन सी बात है कि सी डी पे लगेगा ऊपर। ओके, अगर सी डी ऊपर लगेगा तो अब क्या होगा, अब वहाँ पे हाफ रोटेशन होगी। अब हाफ रोटेशन के बाद ये जो है कार्बन ब्रश वाई वो हमारा पी के साथ कांटेक्ट में आ जाएगा और कार्बन ब्रश क्यू जो है जो नाम है जो कार्बन ब्रश एक्स है वो हमारा कॉन्टैक्ट में आ जाएगा क्यू के साथ। अच्छा, यानी कि अब कार्बन ब्रश हमारा एक्स वाला वो हमारा क्यू के साथ कॉन्टैक्ट में आ जाएगा और जो कार्बन ब्रश वाई है वो हमारा पी के साथ कॉन्टैक्ट में आ जाएगा। यानी कि अब जो है डायरेक्शन रिवर्स हो जाएगी। यानी कि करंट आप पहले ऐसे फ्लो कर रहा था, ऐसे A B A B flow A B C D flow कर रहा था, अब तो अब तो अब करंट फ्लो करेगा डी सी बी ए, तो अब करंट फ्लो करेगा डी सी बी ए। ठीक है भैया, इतनी बात भी समझ में आ गई कि अब करंट जो है D C B B A flow करेगा। ओके, यानी कि अब करंट कैसे फ्लो करेगा, अब करंट फ्लो करेगा ऐसे। ओके, तो भैया अब तो फोर्स की डायरेक्शन भी उल्टी हो जाएगी। जी हाँ, तो अब जो है हमारा सी डी पे की तरफ फोर्स लगेगा, अब हमारा सी डी पे नीचे फोर्स लगेगा, सी डी पे हमारे नीचे फोर्स लगेगा और हमारे ये नीचे से बन नहीं रहा, ये ऐसे बना देता हूँ, सी डी पे हमारे नीचे फोर्स लगेगा और हमारे ए बी पे ऊपर फोर्स लगेगा, ए बी पे हमारे ऊपर फोर्स लगेगा और सी डी पे नीचे फोर्स लगेगा। ओके, यानी कि अब कौन सी रोटेशन होगी, अब आपकी होगी क्लॉकवाइज रोटेशन। पहले बार में कौन सी होती है, पहले बार में आपको होती है आपकी एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन। ओके, इतना ही पार्ट है कि इसमें फ्लेमिंग्स के लेफ्ट हैंड रूल के हिसाब से जब आपके नॉर्थ से साउथ आपकी मैग्नेटिक फील्ड जाती हैं, देखिए जब नॉर्थ से साउथ आपकी मैग्नेटिक फील्ड जाती हैं तो आपका जो ए बी है पहली बार में जब करंट ए से बी दौड़ता है, ए बी सी डी दौड़ता है, तो आपका ए बी जो है उस पर फोर्स लगती है नीचे, ए बी जो है उस पर फोर्स लगती है नीचे, ठीक है। और आपका ये मैंने ऊपर दिया, सॉरी, आपका जो ए बी है उस पर फोर्स लगती है आपके नीचे। देखिए मैं बोल गलत रहा हूँ, क्या नाम है, बना सही गलत रहा हूँ पर बोल सही रहा हूँ, ये वाली बात मैं मेंशन करिएगा कि ए बी पे फोर्स लग रही है नीचे और सी डी पे फोर्स लग रही है ऊपर। ऐसी आपको भी एकदम सही होना है कि जो जैसे मैं बोल रहा हूँ ऐसे आपको एकदम करेक्ट अपने बोलने पे एकदम करेक्ट होना है कि आपका ए बी पे तो पहली बार में जब करंट ए से बी फ्लो करेगा, सी डी सी से डी फ्लो करेगा, तब तो आपको ए बी पे फोर्स नीचे लगेगी, सी डी से ऊपर लगेगी, यानी कौन सी रोटेशन होगी, एंटी क्लॉकवाइज। ओके, अब हाफ रोटेशन के बाद क्या होगा, हाफ रोटेशन के बाद ये होगा, अब जो हमारा एक्सल जो है उसमें जो है हमारा जो क्यू है वो हमारा कॉन्टैक्ट में आ जाएगा कार्बन ब्रश एक्स के साथ, और जो पी है वो कॉन्टैक्ट में आ जाएगा कार्बन ब्रश वाई के साथ। यानी कि अब जो है हमारा ए बी पे किधर फोर्स लगेगी, हमारी ए बी फोर्स लगेगी, बताइए जरा, आप बताएँगे मुझे जरा, मैं नहीं बताऊँगा, आप खुद बताएँगे, आप खुद बताएँगे। इतना तो आपको आसान खुद ही अकल है आपके अंदर। अब ए बी भी फोर्स लगेगी ऊपर और सी डी फोर्स लगेगी नीचे, यानी कि अब कौन सी रोटेशन होगी, अब होगी क्लॉकवाइज रोटेशन, क्लॉकवाइज रोटेशन होगी। अब ऐसी हर हाफ रोटेशन में ऐसी डायरेक्शन चेंज होती रहेंगी। अब आते हैं दूसरे पन्ने पे, दूसरे पन्ने का भी मैंने पूरा कवर करा दिया, इतने कम टाइम में इतने आसान तरीके से कोई कवर नहीं करा सकता, सिर्फ मैं ही करा सकता हूँ। मैं नहीं विश्वास करता यूट्यूब पे कि कोई करा देगा इतनी आसानी से, ठीक है। तो यहाँ पे अब इसके क्रक्स पे आते हैं, क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, ये लिखा हुआ है वाला पॉइंट में कि D four, D four the coil and the axle rotate half a turn more in the same direction. The reversing current is created at each half in the direction.
The reversing of the current is repeated each half rotation, giving rise to the continuous rotation of the coil and the axle. यानी कि हर कॉइल के एक्सल के हाफ रोटेशन में, हर कॉइल के हाफ एक्सल के हाफ रोटेशन में आपका करंट का डायरेक्शन भी चेंज हो जाएगा। यानी कि पहली बार में ए से बी में ऐसे जा रहा था तो आप दूसरी बार में ए से बी में ऐसे जाएगा, ठीक है। अब जिसके कॉमर्शियल यूजेस देख लेते हैं, क्या क्या इसके कॉमर्शियल यूजेस हैं। कॉमर्शियल यूज आपका इलेक्ट्रोमैग्नेट में यूज आता है परमानेंट मैग्नेट में, ठीक है। और क्या नाम है, इलेक्ट्रोमैग्नेट, हम इलेक्ट्रोमैग्नेट यूज करते हैं in the place of permanent magnet. इसमें जो है large number turns of the copper conducting wire in the carrying coil, soft iron core of which the coil is wound, the soft iron core और which the coil is wound, the plus the coil is called an armature that enhances the power of the motor. Okay, ये सब यहाँ पे लिखा हुआ है, ये सब मैं पढ़ाना उचित नहीं समझता, वैसा पढ़ाया तो इसमें बेसिकली क्या लिखा हुआ है, इन्होंने आपको कंफ्यूज करके दे रखा है। मैं आपको देखें तो क्या देते, क्या लिखा हुआ है। आप इसकी पावर कैसे बढ़ा सकते हैं, आप इसकी पावर कैसे बढ़ा सकते हैं, नंबर ऑफ टर्न्स इंक्रीज करके, ठीक है। ये तब कहता हूँ ये NCERT में कंफ्यूज करके दे देते हैं। नंबर ऑफ टर्न्स इंक्रीज कर दो, और क्या इंक्रीज कर दो, आप क्या नाम है इलेक्ट्रोमैग्नेट यूज कर सकते हो। क्या यूज कर सकते हो, इलेक्ट्रोमैग्नेट यूज कर सकते हो इन द प्लेस ऑफ क्या नाम बार मैग्नेट्स, बार मैग्नेट्स तो है, हाँ जी। और आप क्या कर सकते हो, आप यूज कर सकते हो एक soft iron core on which the coil is wound, यानी कि यहाँ पे आप सॉफ्ट आयरन कोर भी यूज कर सकते हो। तो यहाँ पे तीन चीज़ आप यूज कर सकते हो। पहली सबसे पहली चीज़ आप इलेक्ट्रोमैग्नेट यूज कर सकते हो, दूसरी चीज़ आप नंबर ऑफ टर्न्स इंक्रीज कर सकते हो, आप तीसरी चीज़ अभी कर सकते हो, आप जो है अपना सॉफ्ट आयरन कोर यूज कर सकते हो on which the coil is wound, on which the coil is wound, ठीक है। यानी कि पूरा आपका कवर हो गया है। ये पार्ट मैंने भले ही नहीं पढ़ा, ये पार्ट मैंने भले ही नहीं पढ़ाया, पर आपका ये पूरा।